तो चलिए मैं इसको सॉल्व करके आपको बताती हूँ कि यहाँ का मिसिंग नंबर क्या है और कैसे आएगा। यहाँ पे है एट और यहाँ पे है सिक्स तो मैं यहाँ सबसे पहले करूँगी एट का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर तो एट का स्क्वायर है सिक्सटी फोर प्लस ये है थर्टी सिक्स दोनों को प्लस करने पे आ रहा है हंड्रेड लेकिन यहाँ पे हंड्रेड नहीं है, यहाँ पे है फिफ्टी तो फिफ्टी कैसे आ सकता है? अपॉन टू करेंगे तो आएगा फिफ्टी नेक्स्ट यहाँ पे है नाइन नेक्स्ट यहाँ पे है नाइन नाइन का स्क्वायर प्लस यहाँ पे है सेवन का स्क्वायर नाइन का स्क्वायर आता है eighty one plus forty nine तो दोनों को प्लस करेंगे तो यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है वन थर्टी यानी इसको भी हम यहाँ पे लाना है सिक्सटी फाइव तो सिक्सटी फाइव कैसे आ सकता है? यहाँ पे हम अपॉन टू करेंगे तो आ रहा है सिक्सटी फाइव ये देखिए, यहाँ का फिफ्टी भी आ गया और यहाँ का सिक्सटी फाइव भी आ गया। अब यहाँ पे ये देखिए ना, सबको ये प्रॉब्लम हो रही है कि यहाँ पे ट्वेंटी क्यों आया? यहाँ पे फोर्टी आना चाहिए, क्योंकि इसको डिवाइड टू से किया तो सिर्फ़ फिफ्टी आया, इसको डिवाइड टू से किया तो सिक्सटी फाइव आया, लेकिन इसको हम डिवाइड टू से करेंगे तो पहले इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पे आ रहा है फोर का स्क्वायर प्लस एट का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर आता है और एट का स्क्वायर आता है, दोनों को हम अगर प्लस करते हैं तो आता है एटी। एटी में अगर हम टू का डिवाइड करेंगे तो फोर्टी आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे ट्वेंटी है, ट्वेंटी कैसे आ सकता है? ट्वेंटी आ सकता है अपॉन फोर करेंगे तो ट्वेंटी। लेकिन सबको ये लग रहा होगा कि हम यहाँ पे फोर क्यों किया। देखिए इसका सोल्यूशन सीधा सा है, यहाँ पे एट यहाँ पे सिक्स, दोनों का डिफरेंस है टू, इसलिए हमने यहाँ पे टू का डिवाइड किया। इसमें फोर और एट, इसका डिफरेंस है फोर, इसलिए हमने यहाँ पे फोर का डिवाइड किया। और इन दोनों का आप डिफरेंस देखिए, नाइन और सेवन टू, तो इसलिए हमने यहाँ पे टू का डिवाइड किया। ये सिर्फ आपको एक कंफ्यूज करने के लिए दिया है कि यहाँ पे आप टू को डिवाइड करेंगे कि फोर को डिवाइड करेंगे। अब ये रहा क्वेश्चन का मेन पॉइंट, इसमें है टेन का स्क्वायर प्लस एट का square hundred plus one sixty four, sorry यहाँ टेन का स्क्वायर है हंड्रेड, यहाँ पे एट का स्क्वायर है सिक्सटी फोर, दोनों को प्लस करेंगे तो आएगा one sixty four. One sixty four को हम डिवाइड किससे करें, फोर से या टू से? यहाँ पे टेन है, यहाँ पे एट है, दोनों का डिफरेंस टू है तो हम टू से ही करेंगे। तो इनको टू से डिवाइड किया तो आ रहा है एटी टू, यानी इसका जो मिसिंग नंबर है वो एटी टू है।